वार्षिक परीक्षा की तैयारी 10th Science में हम विज्ञान का पहला मॉडल प्रश्न पत्र देखते हैं, जो MP बोर्ड का हमारा जो नया blue print आया है उसके मुताबिक कोशिश की है मैंने कि आपको एक यूज़ टू करवाऊं कि किस दर, किस तरीके से प्रश्न पत्र आ सकता है। तो इसमें आपको पता है कि ये जो हमारा blue print है इसमें क्या है, इसके आधार पर ही मैंने प्रश्न पत्र बनाया है कि इसमें शुरू के जो पांच पार्ट हैं, जो पांच अध्याय हैं, है ना, रासायनिक अभिक्रिया, अम्ल, क्षार, लवण, धातु, अधातु, कार्बन और तत्वों का वर्गीकरण, इनमें से आठ ऑब्जेक्टिव आएंगे, तीन तीन नंबर के दो प्रश्न और चार चार नंबर के तीन प्रश्न, मतलब ये पांच चैप्टर मिलाकर कुल छब्बीस नंबर के हैं। उसके बाद में छठा जैव प्रक्रम है, नियंत्रण समन्वय का तो लगभग लगभग हट चुका है, जीव जनन है, अनुवांशिकता, जैव विकास, पर्यावरण, परा, प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन। तो ये जो दस चैप्टर तक हैं जैव प्रक्रम से लेकर परावर्तन अपवर्तन तक, यहाँ पर वही एक एक के आठ है ना, तीन तीन नंबर के तीन प्रश्न और चार नंबर के तीन प्रश्न, तो ये हिस्सा आपका उनतीस अंक का है। और उसके बाद अगर मानव नेत्र से चलें तो उसका भी अधिकांश भाग हट चुका है, और विद्युत विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव और लास्ट के दो चैप्टर पर्यावरण और संसाधनों का प्रबंधन, तो इसमें भी आठ ऑब्जेक्टिव है, तीन तीन नंबर के तीन प्रश्न और चार चार नंबर के दो प्रश्न, ये हिस्सा भी हमारा पच्चीस नंबर का है। तो हमारे पास होने के लिए काफ़ी कुछ है इसमें। चलिए आइए देखते हैं, आगे बढ़े। और हम इससे हमने लगा लिया अंदाज के तीन तीन नंबर के दो और तीन पाँच और तीन आठ प्रश्न है, और चार चार नंबर के भी तीन और तीन छः और दो आठ प्रश्न है, ठीक है। और चौबीस हमारे आठ आठ और आठ चौबीस ऑब्जेक्टिव है। चलिए बढ़ते हैं। जैसे चौबीस ऑब्जेक्टिव में हम लेते हैं कि अपच का उपचार करने के लिए किस औषधि का प्रयोग होता है, तो अपच का उपचार करने के लिए किसका होता है, एंटासिड का होता है, ओके। कोई विलयन लाल लिटमस को नीला करता है तो उसका पीएच क्या होगा, तो लाल लिटमस को नीला करेगा मतलब पीएच उसका वो डेफिनेटली अगर लाल को नीला कर रहा तो क्षार है, तो पीएच सात से ज़्यादा होगा, मतलब यहाँ पर ऑप्शन क्या है दस। खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही तो इसका मतलब क्या है कि ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है। विभवांतर का ऐसा ही मात्रक वोल्ट होता है, ठीक है। ये जूल जो है कार्य का है, वाट जो है वो शक्ति का है और धारा का एम्पियर है। तो यहाँ विभवांतर के लिए पूछा है तो विभव और विभवांतर का ऐसा ही मात्रक होता है वोल्ट। ओजोन में कितने ऑक्सीजन परमाणु, तो ओ थ्री होता है, तो यहाँ थ्री होगा। निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं, तो कौन आहार श्रृंखला का, तो घास, बकरी और मानव, घास को बकरी और बकरी को मानव आहार में लेते हैं, तो ये हमारी आहार श्रृंखला हो जाती है। चलिए छः हो गए। नेक्स्ट सातवां ऑब्जेक्टिव है, कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयोग नहीं कर सकते, तो डेफिनेटली हम मिट्टी का यूज़ नहीं कर सकते। गंगा सफाई अभियान हमारा कौन से सन में चला था, नाइनटीन एटी फाइव के अंदर चला था। पर्यावरण को बचाने के तीन आर में कौन नहीं है, तो देखिए ये कम उपयोग, पुनर्चक्रण और आ, पुनः उपयोग, ये तो है ही है ना तीन आर में, लेकिन ये अधिक उपयोग नहीं है। तो आपका देखिएगा कम उपयोग, पुनर्चक्रण और पुनः उपयोग है और अधिक उपयोग इसमें नहीं है। तो रिड्यूस, रिसाइकिल और रिप्रोडक्ट हमको इसको करना चाहिए। अब चलो, कौन सा पदार्थ विद्युत, कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है? तो देखिए शक्ति जो है वो डेफिनेटली यहाँ आप देखिएगा कि P is equal to V I होता है और वी के प्लेस पर अगर I R रखा तो आई स्क्वायर आर हो जाएगा और ये वी स्क्वायर अपॉन are भी होता है, I R square नहीं होता है, याद रखिए। तो ये शक्ति को निरूपित नहीं करता है कौन? I R square, याद रखिएगा ये बी वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब एक शब्द में उत्तर ले लेते हैं। दस हमारे वस्तुनिष्ठ हो गए। एक शब्द में दो जीवाश्म ईंधनों के नाम, कोयला और पेट्रोलियम। कमरे के ताप पर द्रव धातु पारा। अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार वन्यजीव संरक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है, है ना, ये पर्यावरण से संबंधित है। शुद्ध जल का पीएच मान अभी हमने बात की थी सात होता है। और दर्पण सूत्र, तो ध्यान रखिएगा कि जो दर्पण सूत्र होता है उसमें प्लस का प्लस लगता है, one upon F is equal to one upon U plus one upon V. अगर यहाँ लेंस सूत्र होता तो बीच में माइनस लगता तो ये होता one upon F is equal to one upon V minus one upon U. लेकिन दर्पण सूत्र है तो one upon F is equal to one upon V plus one upon U. जब कोई तत्व दूसरे तत्व को उसके यौगिक से विस्थापित कर देता है तो यह अभिक्रिया विस्थापन अभिक्रिया होती है। आवर्त सारणी में हमारे कितने समूह हैं? तो आवर्त सारणी में हमारे अट्ठारह समूह हैं, जिन्हें हमें ऊर्ध्व स्तंभ भी कहते हैं। तो चलिए, कचरे का निपटान एक गंभीर पर्यावरणीय समस्या है और एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर तक जो ऊर्जा स्थानांतरित होती है वो दस प्रतिशत होती है। तो चलिए एक शब्द में उत्तर भी हो गया और साथ में हमारे रिक्त स्थान भी हो गए। अब सही जोड़ी ले लेते हैं तो हमारे चौबीस ऑब्जेक्टिव पूरे हो जाएंगे। तो पादप में जल का वहन है ना, तो सही जोड़ी में हमने यहाँ देखे पादप में जल का वहन जाइलम, और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के किस भाग में होती है? पत्ती में। पादप में भोजन का वहन जो है वो फ्लोएम में होता है और फ्लोएम से होता है, यूरिया का निर्माण यकृत में होता है और वृक्क का संबंध उत्सर्जन से। तो इस तरीके से ये जैव प्रक्रम से मैंने सही जोड़ी बनाई है। तो कुल मिलाकर ये है कि इस बात का ध्यान रखना है कि आठ आठ ऑब्जेक्टिव तीनों हिस्सों से आ रहे आ रहे आ रहे हैं, संभावित है। तो इसलिए इसको मैंने चौबीस ऑब्जेक्टिव को तीनों हिस्सों से आठ आठ ऑब्जेक्टिव को लेकर इसको किया है। अब देखिए तीन अंक के हमारे आठ प्रश्न हैं, तो चौबीस अंक ये हैं। तो इसमें देखिए हमारे प्रश्न जो हमारा फर्स्ट हमारा चैप्टर है उससे अगर मैं बात करूं तो यहाँ ये आपका एक तीन अंक का प्रश्न मैंने बनाया है कि ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रिया को उदाहरण सहित बताइए और संक्षारण और विकृत गंधिता को परिभाषित कीजिए। छठे नंबर पर न्यूलैंड का अष्टक नियम, ये पांचवें चैप्टर से, ये पहले चैप्टर से, पांचवें चैप्टर से। तो न्यूलैंड का अष्टक नियम लिखकर इसकी सीमाएं और मेंडलीफ का आवर्त नियम लिखिए और मेंडलीफ के वर्गीकरण की तीन सीमाएं लिखिए। उसके बाद में ये तीन नंबर का एक प्रश्न और आ, मैं आप देखिए तीन तीन नंबर के दो प्रश्न पूरे हो गए आपके फर्स्ट भाग से, पहले से पांचवें चैप्टर के। उसके बाद में अब मैं छः से लेकर दस तक में जा रहा हूँ, तो यहाँ तीन तीन नंबर के तीन प्रश्न है। तो मनुष्य में लिंग निर्धारण किस प्रकार होता है समझाइए, और अनुवांशिकता क्या है, मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर के पौधे को ही क्यों चुना, इसका कारण बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीन नंबर का ही प्रश्न परावर्तन से ले लेते हैं, क्योंकि छः से दस में बात हुई है तो परावर्तन क्या है, परावर्तन के नियम लिखिए और इसके अथवा में लेंस की क्षमता क्या है और दो मीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात करिए। और फिर जो हमारा तीसरा हिस्सा आता है जिसमें नेत्र है, विद्युत है, चुंबक है, पर्यावरण और प्रबंधन है, वहाँ से भी तीन तीन नंबर के हमारे तीन प्रश्न बनने वाले हैं। तो तीन प्रश्नों में दो प्रश्न मैंने चुंबक वाले चैप्टर से लिए, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के तीन गुण और फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, विद्युत मोटर का नामांकित चित्र और दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को क्यों नहीं प्रतिच्छेद करती है। और साथ में मैंने पर्यावरण और प्रबंधन से एक प्रश्न लिया है कि जैव निम्नीकरण और अजैव निम्नीकरण क्या है, समझाइए, और पोषी स्तर क्या है, आहार श्रृंखला का उदाहरण देकर विभिन्न पोषी स्तर को समझाना है। तो इस तरीके से ये हमारे क्वेश्चन बन जाते हैं। और साथ में पुष्प के अनुदैर्ध्य काट का नामांकित चित्र और डीएनए प्रतिकृति का प्रजनन में क्या महत्व है, इसे भी हमें समझना चाहिए। तो इस तरीके से ये हमारे, अब हम बात करेंगे चार अंक के प्रश्न। तो चार अंक के भी आठ प्रश्न हैं और बत्तीस अंकों के हैं। और चार नंबर में चलिए करते हैं शुरुआत। तो सबसे पहले जो हमारा फर्स्ट हिस्सा है अध्याय एक से लेकर पाँच तक के, उसमें तीन प्रश्न आने वाले हैं और तीन प्रश्न चार चार अंक के आएंगे। तो विरंजक चूर्ण और प्लास्टर ऑफ पेरिस के रासायनिक नाम और सूत्र, या इसके अथवा में उदासीनीकरण अभिक्रिया को उदाहरण से समझाइए, और धोने का सोडा और बेकिंग सोडा के दो महत्वपूर्ण उपयोग। और हमारा जो कार्बन वाला चैप्टर है उससे इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना का प्रश्न हो सकता है या समजातीय श्रेणी और इसका उदाहरण हो सकता है। फिर हमारा जो जैव प्रक्रम वाला पार्ट है उससे मानव उत्सर्जन तंत्र का चित्र और वायवीय और अवायवीय श्वसन में अंतर पूछा जा सकता है। चार अंक में ही अगर हम देखें तो मानव हृदय का नामांकित चित्र या हमारे शरीर में वसा का पाचन कैसे होता है, प्रक्रम कहाँ होता है, इसे समझाया जाना चाहिए। फिर उसके बाद में अगर परावर्तन वाले और वहाँ पर ये इसी में शुरुआत में ये धातु और अधातु के भौतिक गुणों में चार अंतर या रासायनिक गुणों में चार अंतर, तो इस तरीके से यहाँ से हमारे ये चार चार अंक के तीन प्रश्न पूरे हो जाएंगे। फिर उसके बाद में यहाँ ये देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखिए, तो ये प्रकाश का अपवर्तन क्या है, अपवर्तन के नियम। तो ये हमारा जो छः से दस के बीच में चार अंक के प्रश्न आने वाले हैं, तीन प्रश्न वो है। और गोली दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या को परिभाषित करना है, वर्ण विक्षेपण क्या है इसको सचित्र समझाना है, अथवा तारे क्यों टिमटिमाते हैं। तो यहाँ से ये एक चार अंक का प्रश्न हमारा बनकर आया है। ये हमारा कौन से चैप्टर से हुआ है, ये हमारे जो नेत्र से लेकर लास्ट सोलह तक के जो चैप्टर हैं इसके अंदर का ये आ, प्रश्न है। और विद्युत अवयवों के रूढ़ चिन्ह या ओम का नियम लिखिए और किसी चालक का प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है। तो इस तरीके से ये हमारा एक प्रश्न पत्र का स्वरूप हो सकता है। और भी आईएमपी प्रश्नों के साथ और प्रश्न पत्रों के साथ हम लगातार आपसे जुड़े रहेंगे। धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहिए, आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। Thanks.